है हेलो गाइस सो फाइनली मोेटो रोला ने अपनी एज सीरीज में दो नैसे सांधर ही स्मार्टफॉन को बालत में Lidores में लांच कर दिया है जो कि terift के नाम से आते हैं कभी सांधार ही समार्टफॉन लांच किया मोेटा है इस यह सीरीज में जिसमें आपको सारे 5G वेंट देखने को मिलते हैं साथी 140 रिफ्रेस्ट रेट की एक एमुलेट डिस्प्ले भी देखने को मिलती है तो जानते इस वीडियो में और कौन सी फीचर्स और किस कीमत के साथ यह स्माटफोन आते हैं अगर पहले बात करें मोटरूला S20 में आपको 140 रिफ्रेस्ट रेट देखने को मिलती है काफी स्मूथ और फिल्वीट है रहने वाले आपका मोटरूला S20 की दिस्प्ले के साथ में तो काफी immersive display panel के साथ Motorola S20 आता है अगर प्रोसेसर की बात करें तो Motorola S20 में आपको Qualcomm की तरफ से आने वाला Snapdragon 778G 5G प्रोसेसर देखने को मिलता है अगर GPU की बात करें S20 में आपको Adreno 6-2L GPU देखने को मिलता है तो काफी powerful processor और GPU की combination के साथ Motorola S20 आता है तो बड़े ही high graphics game को आप इस smartphone में काफी अच्छी तरीके से प्ले कर सकते हैं अगर connectivity की बात करें तो Motorola S20 में आपको latest Bluetooth के साथ Wi-Fi, NFC और GPS का support भी देखने को मिलता है साथी इस smartphone में आपको सबी तरह के 4G और 5G band देखने को मिलते हैं तो भरपूर 5G band के साथ Motorola S20 smartphone आता है अगर camera setup की बात करें तो S20 में आपको triple rear camera setup देखने को मिलता है जिसमें 108 megapixel का primary camera, 16 megapixel का ultra wide और 8 megapixel का telephoto camera देखने को मिलता है जो की 3X optical zoom के साथ में आता है साथी इस smartphone के camera setup में आपको OSI भी देखने को मिलता है अगर video recording resolution के बात करें तो S20 में आप 4K 30fps और 1080p video को 240fps पर भी record कर सकते हैं अगर front camera के बात करें तो S20 में आपको 32 megapixel का front facing camera देखने को मिलता है जिसमें भी आपको सभी तरह के photo और video mode देखने को मिलते हैं print camera से भी आप 1080p 30fps वर video record कर सकते हैं अगर Motorola S20 की बैटरी के बात करें तो इस smartphone में आपको 4000mAh की बैटरी देखने को मिलती है जो कि 30W के fast charging के साथ में आती है Motorola S20 काफी slim और lightweight smartphone है जो की 6.99 mm के साथ slimest 5G smartphone हो जाता है साथी 163 gram lightweight देखने को मिलता है Motorola S20 काफी अच्छा smartphone है जिसमें आपको snapdragon 778 5G processor देखने को मिलता है जो कि 13 5G band को support करता है साथी 144Hz की एक AMOLED डिस्पले देखने को मिलती है अगर price की बात करें तो Motorola S20 आपको S plus 128GB Stories की कीमत आपको 29,999 डूपीस देखने को मिलती है जो की OnePlus Nord 2 और POCO F3 GT को कड़ी टकर देने वाला है अगर Motorola S20 Fusion की बात करें तो इस smartphone में भी आप 6.67 इंच की Full HD Plus AMOLED डिस्पले देखने को मिलती है जो की 9 tiers refresh rate के साथ में आती है साथी 10 bit color का support भी देखने को मिलता है जिससे Motorola S20 Fusion की डिस्पले काश भी vibrant हो जाती है अगर प्रोसेसर की बात करें तो Moto S20 Fusion में आपको Media Deck के तरफ से आने वाला Dimensity 800U 5G प्रोसेसर देखने को मिलता है जो की 7 nanometer technology पे बन हुगा प्रोसेसर है अगर GPU की बात करें तो S20 Fusion में आपको Mali G57 GPU देखने को मिलता है तो काफी अच्छी तरह के प्रोसेसर और GPU combination के साथ Motorola S20 Fusion स्मार्टफोन आता है जिसके साथ आप high graphics game को mid और high setting पर play कर सकते हैं अगर Motorola S20 Fusion के camera की बात करें तो इस smartphone में भी आपको triple rear camera setup देखने को मिलता है जिसना primary camera आपको 108 megapixel का 8 megapixel का ultra wide और 2 megapixel का depth camera देखने को मिलता है इस smartphone में भी आपको सभी तरह के photo और medium mode देखने को मिलते हैं अगर video recording resolution की बात करें तो S20 Fusion में भी आप 4K 30fps पर और 1080p video को 120fps पर record कर सकते हैं इस smartphone में भी आपको EIS के सांथ सभी तरह के photo और video mode देखने को मिलते हैं इस smartphone में भी आपको 32 megapixel का front facing camera देखने को मिलता है जो की F2.3 aperture के सांथ में आता है front camera में भी आपको HDR के सांथ में अगर video recording resolution की बात करें तो front facing camera से भी आप 1080p video को 30fps पर record कर सकते हैं साथी S20 Fusion में आपको 3.5 mm आईडियो जेक देखने को मिलता है जो की Motorola S20 में मिसिंग था अगर connectivity के बात करें तो 4G, 5G के 13 बैंड के साथ इस स्मार्टफोन में आपको Bluetooth, Wi-Fi और NFC का सपोर्ट भी देखने को मिलता है अगर operating system के बात करें तो Motorola S20 और S20 Fusion में आपको secure and clean Android 11 का सपोर्ट देखने को मिलता है जो की काफी plus point रहता है Motorola के phone के साथ अगर battery के बात करें तो Motorola S20 Fusion में आपको S20 के comparison में काफी बड़ी battery देखने को मिलती है जो की 5000 mAh की एक बड़ी battery देखने को मिलती है जो की 30W की fast charging के साथ आती है अगर Motorola S20 Fusion की price की बात करें तो 6 plus 128 GB stories की कीमत आपको 21,499 रूपीज देखने को मिलती है Motorola S20 Fusion एक ऐसा smartphone हो जाता है जिसमें आपको सभी तरह के all-rounder features देखने को मिलते है Motorola ने दोनों ही काफी सांदार और powerful smartphone launch की है अपनी Edge series में अगर आप smartphone लेना चाहते हैं तो description में दी हुई link पे click करके आप इने smartphone को ले सकते हैं साथी इस segment में आने वाले कुछ best smartphone की link की मेंने description में दी है जिस पे click करके आप उने smartphone को भी check out कर सकते हैं तो ये था complete video अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपने अभी दक मेरा चैनल सब्क्राइब नेकिए तो प्लीज अर सब्क्राइब कीजिए तो थैंक यू सो मुच वर वाचिग इस वीडियो